नमस्कार दोस्तों, तीन अप्रैल 2022 को Uttarakhand PCS का पेपर हो चुका है। तो उसका जो जनरल एप्टीट्यूड सेकंड पेपर था, उसमें जो मैथ के क्वेश्चन थे उनका सॉल्यूशन मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताने जा रहा हूँ। चलिए देखिए। पहला प्रश्न है, दीपक एक वस्तु को 555 में बेचकर 11 प्रतिशत का लाभ कमाता है। यदि वह उस वस्तु को 455 में बेचे तो उसे कितना लाभ अथवा हानि होगी? देखिए, इस प्रश्न में विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस है पाँच सौ पचपन रुपये और हमको इससे पहले क्रय मूल्य निकालना होगा तो सीधा फॉर्मूला होता है क्रय मूल्य बराबर सौ गुणा विक्रय मूल्य बटे सौ धन लाभ प्रतिशत। तो यहाँ पे आप सॉल्यूशन देख रहे हैं, तो सीधा सीधा यहाँ पर सीपी आ जाएगा सौ गुणा पाँच सौ पचपन बटे एक सौ ग्यारह और एक सौ ग्यारह से पाँच सौ पचपन पाँच बार कट जाएगा तो पाँच सौ रुपये आ गया। अब नेक्स्ट कंडीशन में वो कह रहा है कि इसको अगर चार सौ पचपन रुपये में बेचे तो इस बार पाँच सौ रुपये में ख़रीदा, चार सौ पचपन में बेचा, तो सीधी सी बात है हानि होगी, तो वो हानि कितनी होगी, घटा कर आ जाएगी पैंतालीस रुपये। और हानि का प्रतिशत का सीधा सूत्र होता है हानि प्रतिशत बराबर हानि गुणा सौ बटे क्रय मूल्य, तो यह आपका नौ प्रतिशत हानि आ जाएगी। तो पहले का सही उत्तर है डी। दूसरा सवाल है, रोहित किसी कार्य को टी घंटों में पूरा कर सकता है, किसी कारणवश डेढ़ घंटे बाद उसने कार्य करना बंद कर दिया, कार्य का अधूरा हिस्सा कितना है? तो आइए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। अगर रोहित किसी कार्य को टी घंटे में करता है तो उसके द्वारा एक घंटे में किया गया कार्य होता है वन अपॉन टी। ठीक, अब उसने डेढ़ घंटे, डेढ़ घंटा होता है तीन बटे दो घंटा, तो तीन बटे दो घंटे में उसने कितना कार्य करा, एक बटे टी को तीन बटे दो से गुणा कर देंगे तो वो आ जाएगा तीन बटे दो टी। अब जो कार्य होता है पूरा कार्य उसको एक माना जाता है, तो शेष कार्य one minus three by two T हो जाएगा, और जब हम इसको माइनस करेंगे तो two T minus three upon two T, तो इसका सही उत्तर होगा डी, इसका भी सही उत्तर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैथ वाला है वो है सिक्स्थ क्वेश्चन। आज वरुण का जन्मदिन है, एक वर्ष बाद वह अपनी बारह वर्ष पहले की आयु का दुगना हो जाएगा, उसकी वर्तमान आयु क्या है? तो देखिए इसको देख लेते हैं। तो वरुण की जो वर्तमान आयु है उसको हमने एक्स मान लिया, और कंडीशन ये है कि एक वर्ष बाद उसकी आयु, तो अभी अगर उसकी आयु x है तो एक वर्ष बाद होगी x plus one. ये बराबर है बारह साल पहले जो उसकी आयु थी उसका दुगना। तो अभी अगर उसकी आयु x है तो बारह साल पहले होगी x minus twelve और इसका दुगना इसे दो से गुणा कर देंगे तो दोनों कंडीशन में ये बराबर आ जाएगा। अब यहाँ से हमको x की वैल्यू निकालनी है, ये मैंने यहाँ पर सॉल्व कर रखा है, तो सीधे पच्चीस आ रही, तो इसका सही उत्तर होगा पच्चीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अब आठवां क्वेश्चन है, साठ छात्रों को अपना पसंदीदा पसंदीदा खेल चुनने को कहा गया, चुने विकल्प इस प्रकार हैं। इन आंकड़ों को पाई चार्ट में प्रदर्शित करना है। तो पाई चार्ट का जो क्वेश्चन होता है उसमें कंप्लीट जो होता है उसको 360 डिग्री माना जाता है। तो 60 छात्र हैं टोटल, तो 60 छात्र के लिए कोण होगा 360 डिग्री, तो एक छात्र के लिए 360 बटे साठ यानी कि 6 डिग्री। अब फुटबॉल के लिए, फुटबॉल के लिए क्योंकि 15 छात्र हैं तो 15 छात्र का कोण कितना हो जाएगा, 15 को 6 डिग्री से गुणा कर देंगे, 90 डिग्री आ जाएगा। तो ये आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नवा क्वेश्चन है, एक बक्से में एक सौ अस्सी रुपये हैं जिसमें एक रुपये के पचास, एक रुपये के सिक्के, पचास पैसे के सिक्के, पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। बक्से में सिक्कों का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या निकालनी। तो क्योंकि वो तीन अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार अंक के अनुपात में है, इसलिए हम एक रुपये को सिक्के को दो एक्स मान लेंगे, पचास पैसे को तीन एक्स और पच्चीस पैसे को चार एक्स। अब पचास पैसे होता है एक बटे दो रुपये और पच्चीस पैसे होता है एक बटे चार रुपये, तो उस हिसाब से हम यहाँ पर, तो यहाँ पर इक्वेशन बन जाएगी two x into one plus three x into one by two plus four x into one by four is equal to one eighty. अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ रही है फोर्टी। अब हमें पचास पैसे के सिक्के निकालने हैं, तो पचास पैसे के सिक्के हैं थ्री एक्स, तो थ्री इंटू फोर्टी हो जाएगा यानी कि वन ट्वेंटी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट देखते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन। एक साइकिल सवार उत्तर दिशा में 30 किलोमीटर चलता है, पूर्व की दिशा में 40 किलोमीटर जाता है, फिर दाहिने मुड़कर 20 किलोमीटर जाता है, फिर दाहिने मुड़कर 40 किलोमीटर जाता है। वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है? तो देख लेते हैं, इसका वेरी सिंपल है, केवल फिगर बनाना। आपने अगर फिगर सही बना दिया तो आपका आंसर अपने आप ही आ जाएगा। पहले वो ऊपर की ओर, उत्तर की ओर 30 गया, फिर पूर्व, पूर्व का मतलब हो गया दाहिने ओर जाएगा वो, 40 गया, फिर दाहिने यानी कि नीचे को 20 गया, और फिर दाहिने यानी कि बाईं ओर को चालीस गया। तो आप देख सकते हैं चित्र मैंने यहाँ पे बनाया है, ऊपर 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 नीचे दोनों चालीस है और इधर दाईं ओर बीस है और बाईं ओर तीस है। तो ये बीस में से तीस में से बीस को हम माइनस कर देंगे तो वो अब प्रारंभिक दूरी से, प्रारंभिक स्थिति से दस किलोमीटर दूर होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब नेक्स्ट है सिक्सटीन्थ जो क्वेश्चन है, तैंतीस छात्रों की कक्षा में बीस छात्र क्रिकेट खेलते हैं, पच्चीस फुटबॉल, अठारह वॉलीबॉल, पंद्रह क्रिकेट और फुटबॉल, बारह फुटबॉल और वॉलीबॉल, दस क्रिकेट और वॉलीबॉल। यदि प्रत्येक छात्र कम से कम एक खेल अवश्य खेलता है तो तीनों खेल खेलने वाले छात्रों की संख्या क्या होगी? तो इसको कैसे करना है, इसमें देखिए ये वेन आरेख वाला क्वेश्चन है और इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है N A union B union C is equal to N A plus N B plus N C minus N A intersection B minus N B intersection C minus N C intersection A plus N A intersection B intersection C. तो यहाँ पर जो ए बी सी है वो वही है, फुटबॉल, वो हो गया क्रिकेट, फुटबॉल और वॉलीबॉल। और N A union B union C की टोटल, तो टोटल तो तैंतीस है और क्रिकेट, फुटबॉल और वॉलीबॉल वालों की बीस, पच्चीस, अठारह है। एन ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा जो क्रिकेट और फुटबॉल खेलते हैं, बी इंटरसेक्शन सी हो जाएगा जो फुटबॉल और वॉलीबॉल खेलते हैं, और सी इंटरसेक्शन ए हो जाएगा जो वॉलीबॉल और क्रिकेट खेलते हैं, और N A intersection B intersection C हो जाएगा जो तीनों खेलते हैं। तो यहाँ पे मैंने वैल्यू रख दी है, यहाँ से N A intersection B intersection C की वैल्यू आ रही है सात, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही। अब इसमें तेईसवां सवाल है, एक्स का न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए जिससे कि संख्या nine seven four six eight X four आठ से विभाज्य हो। ठीक है, तो आठ का जो रूल होता है विभाज्यता का, उसमें ये होता है कि जो इकाई दहाई सैकड़े से जो संख्या बन रही है अगर वो आठ से विभाज्य है तो पूरी संख्या आठ से विभाज्य होती है। तो आप एक एक करके इसमें वैल्यू रख देंगे, पहले x की जगह दो रखा, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच। तो इनमें से देखिए केवल 824 ही x से कट, आठ से कट रहा है, तो इसका सॉरी सही उत्तर होगा दो, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। ऐसी चौबीसवां क्वेश्चन है, यदि संख्या ए इक्यासी गुणा एक सौ सत्रह गुणा तिरसठ गुणा छियालीस तीन की घात बी से विभाज्य है तो बी का अधिकतम मान क्या होगा? तो इसमें क्या करना है हमने, आप इनमें से चेक कर लीजिए पहले तीन से कौन कौन कट रही है। तो तीन से कटने का नियम होता है कि हम उस संख्या को, अंकों को जोड़ेंगे, और अगर वो तीन छः नौ बारह इस तरीके से आता है तो वो कटती है। तो जैसे इक्यासी है, आठ एक नौ ये कटेगा, एक सौ सत्रह है, सात आठ नौ इसका जोड़ ना आ रहा तो ये भी कटेगा, तिरसठ छः और तीन नौ ये भी कटेगा, छियालीस छः चार दस ये नहीं कटेगा। तो जब हम इनका इनके गुणनखंड करेंगे तो इक्यासी के तो हो जाएँगे नौ गुणा नौ यानी कि तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तीन चार बार, और एक सौ सत्रह होता है तेरह नमा एक सौ सत्रह, तो यहाँ से नौ कटेगा, तेरह के तो नहीं होंगे तो नौ के भी दो तीन हो जाएँगे, और तिरसठ होता है नौ सते तिरसठ, फिर यहाँ से सात अलग हो जाएगा, नौ के तीन गुणा तीन हो जाएँगे। तो ऐसे करते करते तीन के टोटल फैक्टर हो जा रहे हैं आठ। तो हम इसको लिख सकते हैं तीन की घात तीन की घात आठ गुणा एक सौ सत्तर गुणा, यहाँ पर एक सौ सत्रह गलती से लिख दिया मैंने, यहाँ पे आएगा तेरह गुणा सात गुणा छियालीस, ठीक है। तो बी का अधिकतम मान कितना हो जाएगा, आठ। तो यहाँ पर option number C is correct है। चौंतीसवां सवाल ये है, इसको देख लेते हैं। एक दंड आलेख दे रखा है, 1960 से 1990 तक में थिएटरों की संख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई। बहुत सिंपल है, 1960 में छब्बीस हज़ार थे और उन्नीस सौ उन्नीस सौ नब्बे में छब्बीस हज़ार थे और 1960 में 2500 थे। दोनों को माइनस करेंगे और बटे जो कम होता है 2500। परसेंटेज निकालना है तो 100 से गुणा होगा, तो सीधा सीधा इसमें क्या करेंगे, छब्बीस हज़ार माइनस पच्चीस सौ बटे पच्चीस सौ गुणा सौ, तो ये आ जाएगा नौ सौ चालीस प्रतिशत। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। इसी तरीके से पैंतीसवां सवाल है, ये थोड़ा इसके मुकाबले में टफ क्वेश्चन है, देख लेते हैं इसे भी। ये क्वेश्चन आपके आगे आने वाले पेपर में भी काम आएँगे, जो भी यूके पीएससी के पेपर आते हैं, इसलिए आप इनका सॉल्यूशन ढंग से समझ लीजिए। तो मुंबई और दिल्ली की जनसंख्या दिखा रहा है हज़ार में, जो और जो ब्रैकेट में लिखा है वो पुरुषों का प्रतिशत है, यानी कि बारह हज़ार पाँच सौ को एक हज़ार से गुणा करेंगे तो उसकी जनसंख्या है और पचपन प्रतिशत पुरुष हैं। ऐसी उसमें चौरासी सौ गुणा हज़ार इतनी जनसंख्या है और चौवन प्रतिशत पुरुष हैं। यदि मुंबई में नब्बे पुरुष, नब्बे प्रतिशत पुरुष साक्षर हैं और दिल्ली में अस्सी प्रतिशत महिलाएँ साक्षर हैं, तो मुंबई में निरक्षर पुरुषों की संख्या और दिल्ली में निरक्षर महिलाओं की संख्या का निकटतम अनुपात क्या होगा? ठीक है, निकटतम कह रहा है यानी कि पॉइंट में ज़्यादा अंक आ रहे होंगे तो उसमें आपने नज़दीक में जिसका होगा वाला ऑप्शन सही मारना है। तो देखते हैं इसको कैसे करना है। देखिए, मुंबई में पुरुषों की संख्या कितनी है? पचपन प्रतिशत। तो बारह हज़ार पाँच सौ गुणा पचपन बटे सौ। वैसे ये एक हज़ार से गुणा करके लिखना था इसको, क्योंकि बारह हज़ार पाँच सौ, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अनुपात निकालना है हमने तो हज़ार तो वैसे भी कट जाएगा। आप चाहे तो इसको बारह हज़ार पाँच सौ लें या बारह हज़ार पाँच सौ गुणा हज़ार करके भी लिख सकते हैं। तो मैंने हज़ार नहीं लिखा है तो देख लेते हैं। तो इसको पुरुषों की संख्या आ रही है सिक्स एट सेवन फाइव। अब इसमें से निरक्षर पुरुष, ठीक है, तो वो कह रहा है कि नब्बे प्रतिशत पुरुष साक्षर है मुंबई में, तो नब्बे प्रतिशत साक्षर है तो निरक्षर कितने हुए फिर? सौ माइनस नब्बे, दस प्रतिशत। तो छः सिक्स एट सेवन फाइव का दस प्रतिशत गुणा दस बटे सौ, तो ये आ रहा है six eight seven point five. ऐसे ही दिल्ली में, दिल्ली में, दिल्ली में देखिए, देख लेते हैं, दिल्ली में चौवन प्रतिशत पुरुष है, तो इसका मतलब महिला कितनी हो जाएँगी? सौ माइनस चौवन, महिला कितनी हो जाएगी? सौ माइनस चौवन प्रतिशत, तो यानी कि छियालीस प्रतिशत। और टोटल है उसमें चौरासी सौ, तो उसका छियालीस प्रतिशत निकाल दिया हमने, थ्री एट सिक्स फोर, ये महिला हो गई। अब उसमें अस्सी प्रतिशत महिलाएँ साक्षर हैं, तो इसका मतलब निरक्षर महिलाएँ हो गई। सौ माइन अस्सी, सौ माइनस अस्सी यानी कि बीस, तो इसका बीस प्रतिशत निकाल देंगे तो थ्री एट सिक्स फोर गुणा ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, तो ये आ रहा है सात सौ बहत्तर दशमलव आठ। अब हमको क्या निकालना है? मुंबई में निरक्षर पुरुष बटे दिल्ली में निरक्षर महिला, तो इन दोनों को आपस में भाग दे देंगे, तो ये आ रहा है point eight eight nine six, तो ये नज़दीकी में क्या हो जाएगा? पॉइंट एट नाइन, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब देख लेते हैं पैंतालीसवां क्वेश्चन। नीचे दी हुई भिन्नों को घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए, दो बटे तीन, चार बटे पाँच, तीन बटे आठ, एक बटे दो। तो इनको कैसे करते हैं देख लीजिए, बहुत आसान है। सबसे पहले हम इनके हर एक समान करेंगे और फिर जब नियम ये होता है कि जब हर समान हो जाते हैं, हर मतलब नीचे वाला डिनोमिनेटर, तो जब हर समान हो जाते हैं तो जिसका अंश बड़ा होता है वही संख्या बड़ा होती, बड़ी होती है। तो इसका हर समान करने के लिए हम इसका एलसीएम लेंगे हर का, यानी कि तीन पाँच आठ और दो का एलसीएम लेंगे, तो ये आ रहा है 120। तो अब दो बटे तीन के नीचे हमको 120 बनाना है, तो उसके लिए उसे 40 से गुणा करना पड़ेगा, तो अंश में भी 40 से गुणा करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये आ जाएगा अस्सी बटे एक सौ बीस, चार बटे पाँच को चौबीस से करना पड़ेगा, छियानवे बटे एक सौ बीस, तीन बटे आठ को पंद्रह से गुणा करना पड़ेगा, पैंतालीस बटे एक सौ बीस आ रहा है, और एक बटे दो को साठ से करना पड़ेगा तो साठ बटे एक सौ बीस आ रहा है। तो अब देख लीजिए, इनके यहाँ अब सबके हर 120 बन गए हैं तो जो छियानवे अंश वो सबसे बड़ा होगा, फिर 80 वाला दूसरे नंबर पे होगा 60 वाला तीसरे और 45 वाला चौथे। तो जो छियानवे वाला था वो तो था चार बटे पाँच, जो अस्सी वाला था वो था दो बटे तीन, ये दूसरे नंबर पे आएगा। जो साठ वाला था वो एक बटे दो तीसरे नंबर पे आएगा, और जो पैंतालीस वाला था वो लास्ट आएगा तीन बटे आठ। तो ये इनका क्रम हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, ये ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं पचासवां क्वेश्चन। इसमें एक आंकड़े दे रखे हैं इन्होंने और इन बताना है कि बी से संबद्ध अवयवों का प्रतिशत कितना है। तो पहले टोटल आंकड़ों को गिन लीजिए। तो ये आंकड़े हैं टोटल तीस, फिर इसमें से हम बी को भी गिन लेंगे, तो बी हो रहे हैं छः। तो सीधे सीधे इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। ये देखिए कुल परिणाम हो रहे हैं हमारे तीस और कुल बी हो रहे हैं छः, तो बी से संबद्ध अवयव का प्रतिशत हो जाएगा छः गुणा सौ बटे तीस, तो यानी कि बीस प्रतिशत। अब देख लेते हैं हम अट्ठावनवा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन शायद छूट गया है मुझसे, कोई बात नहीं, मैं ऐसे ही पढ़ देता हूँ आपके लिए क्वेश्चन। ये क्वेश्चन था, किसी कक्षा में कुछ बेंच हैं, यदि चार छात्र एक बेंच पर बैठते हैं तो तीन बेंच खाली रह जाती हैं, लेकिन यदि तीन छात्र प्रत्येक बेंच पर बैठते हैं तो तीन छात्र खड़े रह जाते हैं। कक्षा में छात्रों की संख्या कितनी है? तो हमने मान लिया, माना वाई बेंच है। तो पहली कंडीशन में क्या था कि अगर चार छात्र एक बेंच पर बैठते हैं तो तीन बेंच खाली रह जाती। तो वाई बेंच हमारी थी और तीन बेंच खाली रह जाती हैं, यानी कि कुल मिलाकर वाई माइनस तीन बेंचे में पूरे के पूरे छात्र आ जाते हैं अगर उसे चार से गुणा कर दें। तो पहली कंडीशन में क्या हो जाएगी छात्र संख्या, चार गुणा वाई माइनस थ्री। दूसरी कंडीशन में क्या है, यदि तीन छात्र प्रत्येक बेंच पर बैठे तो तीन छात्र खड़े रह जाते हैं। तो आप ये सोचिए कि अगर तीन छात्र खड़े रहते हैं, यानी कि अगर एक बेंच और होती तो पूरे आ जाते, तो यानी कि y जितनी बेंच है उसमें से एक और बेंच जोड़ देंगे और उसको तीन से गुणा कर देंगे। अब दोनों ही कंडीशन छात्रों की संख्या है ये, तो दोनों समीकरण आपस में बराबर हो जाएगी। तो इससे सॉल्व करके y का मान निकाल देंगे आप पंद्रह। तो अब किसी भी समीकरण में आप मान रख दो, वहाँ से छात्रों की संख्या आ जाएगी। तो चार वाई माइनस थ्री में मैंने रखा है मान, तो y की जगह पंद्रह, पंद्रह माइनस तीन बारह, बारह चौको अड़तालीस, तो छात्रों की संख्या हो जाएगी अड़तालीस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन। ए व बी किसी कार्य को पंद्रह व दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ कार्य प्रारंभ किया, किंतु तीन दिनों बाद ए ने कार्य छोड़ दिया। शेष कार्य को बी ने पूरा किया। बी ने अकेले कितने दिन कार्य किया? देख लेते हैं इसका। देखिए, ए द्वारा अभी मैंने आपको पहले वो घंटे वाला सवाल भी था इसी प्रकार, अगर ए किसी कार्य को पंद्रह दिन में करता है तो इसका मतलब उसके द्वारा एक दिन का किया गया कार्य होगा एक बटे पंद्रह। इसी प्रकार बी किसी कार्य को दस दिन में करता है तो उसके द्वारा एक दिन का कार्य हो गया एक बटे दस। अब ए और बी के द्वारा किया गया कार्य एक दिन का कितना हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा एक बटे छः। अब अगर एक दिन में एक बटे छः कार्य करते हैं तो तीन दिन में कितना करेंगे, तीन गुणा एक बटे छः यानी कि तीन बटे छः, और ये कट जाएगा तो एक बटे दो। तो अब शेष कार्य कितना बचा, one minus one by two यानी कि वन बाई टू। तो इस कार्य को बी करता है, तो अब एक बटे दो कार्य करने के लिए बी को कितने दिन लगेंगे? भाई एक कार्य करने के लिए वो दस दिन लेता है, तो एक बटे दो कार्य करने के लिए कितना लेगा, दस गुणा एक बटे दो यानी कि पाँच दिन। ठीक है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन टन प्रति ट्रक प्रतिदिन के हिसाब से तीस दिनों में कितने ट्रक 540 टन सामान ढोएँगे? तो ये भी एक ट्रिकी क्वेश्चन है। इसका सीधा फॉर्मूला होता है एम वन गुणा टी वन गुणा D one upon W one is equal to M two गुणा टी टू गुणा D two upon W two. यानी कि एम आदमी है, टी टाइम है, डी दिन है और डब्ल्यू काम है। तो टी टाइम से मतलब घंटे, तो यहाँ पे घंटों का जिक्र तो है नहीं, ठीक है। और जो यहाँ पे मैन मैं कह रहा हूँ वो यहाँ पर ट्रक है हमारे। तो पहले कंडीशन में क्या है, एक ट्रक एक दिन में और काम करता है तीन टन, यानी कि एक गुणा एक बटे तीन। और दूसरी कंडीशन है, अब ट्रक निकालने हमें तो माना हमने एम टू मान लिए, एम टू ट्रक, और दिन है तीस दिन और काम करता है 540 टन, तो ये नीचे आ जाएगा। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा छः, छः ट्रक। ठीक है। इकसठवां, प्रथम ग्यारह प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य है। बहुत सिंपल है। प्राकृतिक संख्याएँ शुरू होती हैं एक से, एक दो तीन चार पाँच कंटिन्यू करके ऐसे चलती रहती हैं। और समांतर माध्य होता है संख्याओं का योग बटे कुल संख्या। तो एक से लेकर ग्यारह तक की संख्याएँ और टोटल है ग्यारह, तो उनका जोड़ आ रहा है छियासठ, छियासठ बटे ग्यारह यानी कि छः।
चौंसठवां क्वेश्चन है, छत्तीस सेंटीमीटर परिमाप के कितने आयत खींचे जा सकते हैं यदि भुजाएँ धनात्मक हों? तो ये भी सिंपल है। आयत का परिमाप होता है दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई तो ये हो जाएगा छत्तीस के बराबर तो लंबाई धन चौड़ाई हो जाएगा अट्ठारह। तो अब अट्ठारह के आपने फैक्ट अट्ठारह को तोड़ना है, जिससे उनका जोड़ अट्ठारह आए तो पहला हो जाएगा एक सत्रह, फिर दो सोलह, तीन पंद्रह, चार चौदह, पाँच तेरह, छः बारह, सात ग्यारह, आठ दस, नौ नौ। अब यहाँ से आगे अगर आप करेंगे तो ये हो जाएगा दस आठ, तो वही रिपीट होते रहेंगे, इसलिए यहीं तक ही आएँगे। तो इनको आप काउंट करेंगे तो टोटल नौ हो रहे हैं, ठीक है। सिक्सटी एट क्वेश्चन है, पाई चार्ट वाला क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है। तैंतीस प्रतिशत आयकर है तो आपको इसका कोण बताना है कितना होगा। तो वही जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, पूरा कोण होता है 360 डिग्री और तैंतीस प्रतिशत निकालना है हमें, तो बहुत सिंपल है ये। ये हो जाएगा 360 का तैंतीस प्रतिशत, यानी कि 360 गुणा तैंतीस बटे सौ, तो ये आ जाएगा एक सौ अट्ठारह दशमलव आठ डिग्री। इकहत्तरवां क्वेश्चन है, नाइन एक्स बराबर नौ बटे तीन की घात, नौ की घात एक्स बराबर नौ बटे तीन की घात एक्स, तो एक्स का मान होगा। ठीक है, जिसको घातों का ज्ञान होगा वो आसानी से इसको कर सकता है। तो तीन की घात एक्स नीचे है तो उधर आके गुणा में हो जाएगा, तो नौ की घात एक्स गुणा तीन की घात एक्स बराबर नौ। अब मैंने सबको तीन में ही तोड़ दिया है, तो नौ होता है तीन की घात दो और एक्स पहले से है तो वो गुणा में आ जाएगा, तो तीन की घात दो एक्स गुणा तीन की घात एक्स बराबर इधर वाले नौ को तीन की घात दो लिख दिया। फिर तीन की घात दो एक्स गुणा तीन की घात एक्स है, तो यहाँ पर अब ये जुड़ेंगे। घात की घात तो गुणा होती है और एक जैसे अंक की घातें अगर आपस में गुणा में हो, एक जैसा अंक अगर आपस में गुणा हो तो उसकी घात जुड़ती है। तो तीन की घात दो एक्स गुणा तीन की घात ऐसे, तीन की है दोनों घात, तो यहाँ पे दो एक्स धन एक एक्स हो जाएगा, तो तीन एक्स, तो तीन की घात तीन एक्स बराबर तीन की घात दो। तो यहाँ पे घातों की अगर हम तुलना करेंगे तो तीन एक्स बराबर दो, तो एक्स बराबर दो बटे तीन। बहत्तर, दो संख्याएँ बी व सी किसी तीसरी संख्या ए से क्रमशः पंद्रह व बत्तीस प्रतिशत कम है, संख्या बी से संख्या सी कितने प्रतिशत कम है? मैंने यहाँ पे डिटेल में किया है, आप चाहे तो इसे सीधे सौ मान के भी कर सकते हैं कि सीधे ए को आपने सौ मान लिया तो बी हो जाएगी पिचासी और सी हो जाएगी अड़सठ, तो बी सी से कितनी कम हो गई, पिचासी माइनस अड़सठ बटे सौ गुणा सौ बट पिचासी माइनस अड़सठ बटे पिचासी गुणा सौ। और मैंने यहाँ पे एक्स मान के किया है तो वैसे भी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो ये आ जाएगा बीस प्रतिशत।
नेक्स्ट है पिचहत्तर। नेक्स्ट है seventy fifth question. Zero point zero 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 six four की घात एक बटे दो और इसकी होल घात एक बटे तीन, इसका मान निकालना है। तो ये कहाँ पर ये है इसका सॉल्यूशन, देख लेते हैं। सबसे पहले हमने जो ये पॉइंट है इसको दशमलव हटा दिया इससे पॉइंट, तो जितने पॉइंट बाद, पॉइंट के बाद जितने अंक होंगे उतने ज़ीरो लग जाएँगे। तो पॉइंट के बाद है एक दो तीन चार पाँच छः अंक है, तो छः ज़ीरो लग जाएँगे एक के बाद, तो दस लाख हो जाएगा। तो चौंसठ बटे दस लाख, और घात की भी घात गुणा होती है, अभी पहले भी आया था, तो घात की भी घात गुणा होती है, तो एक बटे दो गुणा एक बटे तीन एक बटे छः हो जाएगा। अब चौंसठ के जब आप फैक्टर करेंगे तो ये होता है दो की घात छः और दस लाख हो जाएगा सौ की घात छः, तो ये दोनों की घात दो बटे सौ की घात छः हो गई, दो बटे सौ की घात छः हो गई। यहाँ पे दस लिख दिया मैंने गलती से, वो सौ है, दो बटे सौ की घात छः हो गई। अब छः गुणा एक बटे छः हो जाएगा तो वहाँ तो घात कट गई और अंदर बचा दो बटे सौ। अब इसको दशमलव में लिखेंगे तो दशमलव जीरो दो, तो इसका आंसर आ जाएगा ए। सेवेंटी सिक्स है, किसी घन का आयतन v है, इसके कोरों की कुल लंबाई कितनी है? तो घन का आयतन अगर v है तो इसकी एक कोर की लंबाई होती है क्यूब रूट ऑफ v, यानी कि v का घनमूल। तो v के घनमूल को लिखते हैं हम v की घात एक बटा तीन। अब ये मैंने आपके लिए चित्र भी बना रखा है, इसमें आप लाइन गिन लीजिए, ये कोर हुई तो टोटल घन में लाइन होती है बारह, तो इसका मतलब बारह वी की घात एक बटा तीन हो जाएगा इसका आंसर डी। सतहत्तरवां क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है, इसको करने के लिए देखिए ये है, हमको क्या करना है यहाँ पर, इनको आपस में एडजस्ट करना है ताकि फॉर्मूला बन जाए। तो यहाँ पर हमने x की, x के साथ तीन क्यू लिया और माइनस कॉमन लेके y plus two P बना दिया। तो यहाँ पर ये a, a plus b a minus b का फॉर्मूला बना। ऐसे ही राइट हैंड साइड में भी हमने x के साथ माइनस तीन क्यू ले रखा है और टू पी के साथ माइनस वाई ले रखा है। तो यहाँ पे भी हमने इसको फॉर्मूला बना दिया है a minus b whole square वाला। तो a plus b a minus b होता है स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो जब इसको खोलेंगे हम तो x प्लस थ्री क्यू का होल स्क्वायर, तो ये होता है a square plus b square plus two a b, यानी कि x square plus nine q square plus six x q. ऐसे ही हमने सबको खोला तो x square nine q square minus y square और माइनस फोर क्यू स्क्वायर तो दोनों साइड से कट जाएँगे। तो यहाँ से six x q six x q बचा तो ये ट्वेल्व एक्स क्यू हो गया, और यहाँ से four p y four p y बचा तो एट पी वाई हो जाएगा। अब हमको एक्स अपॉन वाई की वैल्यू निकालनी है।
तो ये हो जाएगा eight P upon twelve Q तो ये चार से कट जाएगा तो two P upon three Q आ जाएगा इसका आंसर। अब सेवेंटी नाइन्थ वाला देख लेते हैं। ये ट्रेन वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं, ये एसएससी वगैरह में भी बहुत आते हैं। 113 मीटर और 110 मीटर लंबी दो रेलगाड़ी एक ही दिशा में जा रही हैं। तेज़ी से जाने वाली रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी को एक मिनट में पार कर लेती है। यदि ये विपरीत दिशा में जाएँ तो एक दूसरे को तीन सेकंड में पार कर लेती है। रेलगाड़ियों की चालों का अंतर निकालिए। ठीक है, देखते हैं। तो हमने मान लिया कि तेज चलने वाली रेल की चाल x है और धीमे चलने वाले की y है। तो जब ट्रेन एक ही दिशा में जाती है तो उस समय दूरी तो उनकी लंबाई का योग होता है और जो आपेक्षिक दोनों का आपेक्षिक वेग होता है वो होता है दोनों के वेग का अंतर। और समय ले रहा है वो एक मिनट, तो समय बराबर होता है दूरी बटा चाल, तो एक मिनट बराबर दूरी यानी कि ट्रेन की लंबाइयों का योग और नीचे चालों का अंतर। तो अब मैंने x को ज़्यादा चाल वाला माना है तो x minus Y हो जाएगा। अब चूँकि ये मीटर प्रति सेकंड में आ रहे हैं इसलिए हम इस मिनट को सेकंड में बदल देंगे तो 60 सेकंड हो जाएगा। 60 सेकंड बराबर 240 बटे एक्स माइनस वाई, तो x minus Y बराबर 240 बटे साठ, तो 60 से 240 चार बार कट जाएगा तो x minus Y बराबर चार। तो ये वैसे तो समीकरण एक बन रही है और अभी हमारे पास दूसरी कंडीशन भी है। तो अगर माना ये ट्रेन की चाल पूछता तो हम दूसरी कंडीशन से भी x के y के फॉर्म में एक समीकरण बनाते और दोनों को सॉल्व कर देते। लेकिन उसने चालों का अंतर पूछा है तो चालों का अंतर तो x minus Y ही हुआ, तो हमको आगे करने की जरूरत नहीं है, यहीं पे आंसर आ जाएगा कि चालों का अंतर चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी, दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्ष में एक हजार रुपये एक हजार तीन सौ इकतीस हो जाएँगे? तो इसमें जो एक हजार तीन सौ इकतीस है वो चक्रवृद्धि मिश्रधन है। चक्रवृद्धि मिश्रधन का सूत्र होता है मूलधन गुणा एक धन दर बटे सौ की घात एन, यानी कि P into one plus R by hundred की पावर एन। तो P हो गया एक हजार रुपये, आर हो गया दस और एन की वैल्यू हमें निकालनी है और ये हो जाएगा एक हज़ार तीन सौ इकतीस के बराबर। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो one plus ten upon hundred हो जाएगा, hundred and ten upon hundred इसकी घात एन, तो वहाँ से जीरो जीरो कट गया तो ये ग्यारह बटे दस की घात एन आ गया। और दाईं ओर एक हज़ार हर में चला जाएगा तो एक हज़ार तीन सौ इकतीस बटे एक हज़ार हो जाएगा। तो एक हज़ार तीन सौ इकतीस होता है ग्यारह की घात तीन और एक हज़ार होता है दस की घात तीन, तो ये होल में लिख दिया मैंने ग्यारह बटे दस की घात तीन। तो ग्यारह बटे दस की घात एन बराबर हो रहा है ग्यारह बटे दस की घात तीन तो यहाँ से घात की तुलना करेंगे तो एन बराबर तीन वर्ष। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी। धन्यवाद।